खुशाली के लिए योग योग नमस्कार योग नमस्कार अपने आप में एक शक्तिशाली प्रणाली है यह रीड की कमर वाले हिस्से को जबर्दस तरीके से सक्रीह करता है रीड के साथ की मासपेशियों को मजबूत बनाते हुए उसे इस तरह सुद्रड करता है कि उम्र बढ़ने के साथ रीड कमजोर ना हो रीड में कमजोरी आने से तांत्रिकाओं में चुभन होती है अगर पहले से नुकसान शुरू हो चुका है तो योग नमस्कार से आप अपनी रीड को फिर से दुरूस्त कर सकते हैं इसका पूरे शरीर पर चहु मुखी असर होता है योग नमस्कार अपने आप में एक बहुत सरल और संपूर्ण प्रक्रिया है योग नमस्कार का अभ्यास साथ वर्ष या उससे ज्यादा उम्र वाला कोई भी व्यक्ति कर सकता है योग नमस्कार का अभ्यास करने के लिए आपको हलके पेट होना चाहिए इसका मतलब है कि खाना खाने के बाद आप करीब देड़ घंटा रुकें यह पक्का करें कि आप सब कुछ धीरे-धीरे और आराम से निर्देशों के साथ तालमेल में करते हैं अगर आप किसी पुरानी बिमारी से पेडित हैं या आपको हृदय की समस्या है तो इस अभ्यास को करने से पहले किसी डॉक्टर की सलाह जरूर लें अगर आपको कोई भी दर्द या परेशानी महसूस हो तो रुख जाएं और डॉक्टर से सलाह लें जिनको हर्निया हैं या वो महिलाएं जो गर्भावस्था के तीसरे या चौथे महिने में हैं पाँचवे महिने में और उसके बाद गर्भवती महिलाएं यह अभ्यास तब तक जारी रख सकती हैं जब तक यह आराम दायक हो अब हम योग नमस्कार सीखेंगे इस अभ्यास में साथ चरण हैं वो एक पूरे चक्र का प्रदर्शन करके दिखाएंगे कृपया ध्यान दें अपने पैरों को आराम दायक दूरी पर और एक दूसरे से समानांतर या पैरिलल रखकर खड़े हो जाएं आँखें खुली अपने सामने एक बिंदू पर ध्यान केंद्रित करें जब आपका ध्यान स्थिर हो जाए तब अपने हातों को अपनी च्छाती के सामने नमसकार की स्थिती में ले आएं यह शुरुवाती स्थिती है सास अंदर लेते हुए अपने हातों को अपने सिर के ऊपर ले जाएं सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हातों को नीचे की ओर लाएं जिससे कि आपकी हतेलियों का निचला हिस्सा आपकी गर्दन के पीछे आ जाए सांस अंदर लेते हुए अपने हातों को सीधे ऊपर ले जाएं सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हातों को अपनी छाती के आगे नीचे की ओर ले जाएं यह पहला चरण है आप इसे दो बार और करें दूसरा चरण सांस बाहर छोड़ते हुए अपने गले के गड़े से आवाज निकाले तीसरा चरण हर समय उंगलियां साथ में और सीधे उपर की दिशा में होनी चाहिए तब भी जब आप अपने हातों को अपनी गर्दन के पीछे ले जाएं अपने हातों को उपर ले जाते समय सांस पूरी तरह से अंदर लें जब आप हाथों को नीचे ले जाएं, सास को आवाज के साथ पूरी तरह से बाहर छोड़ना है यह तीन बार करने के बाद आपको सीधा नीचे बैठ जाना है चौथा चरन, सास अंदर लेते हुए अपने हाथों को उपर ले जाएं, सास बाहर छोड़ते हुए हाथों को नीचे गरदन के पीछे ले जाएं, सास अंदर लेते हुए हाथों को उपर ले जाएं, सास बाहर छोड़ते हुए हाथों को अपनी च्छाती के सामने नीचे की ओ इसके बाद सास अंदर लेते हुए अपने हातों को सीधे बाहर की ओर धके लें। सास बाहर छोड़ते हुए अपनी चाती के सामने नीचे। सास बाहर छोड़ें नीचे। सास अंदर लें हात सीधे बाहर। सास बाहर छोड़ें हात छाती की ओर। सास अंदर लेते हुए हातों को सीधे बाहर की ओर धके लें। अपने घुटनों को जमीन से लगा दें। आगे जुकें और अपने माथे को जमीन से लगा दें। अपनी बाहों को अपने सिर के ऊपर ले जाएं। अपनी हतेलियों को जमीन से लगा दें। अपने हातों को इस तरह जोड़ें कि आपके अंगूठे और पहली उंगली एक त्रिकून बनाते हुए एक दूसरे से छू रहे हूं। आपकी कोहनिया थोड़ी सी मुड़ी हुई होनी चाहिए। यह बालासन है। यहां पर तब तक रुकें। जब तक आपकी सांसे स्थिर ना हो जाएं। या फिर कम से कम दो मिनट तक रुकें। फिर धीरे से खड़े हो जाएं। और शुरुआती स्थिती में वापस आ जाएं। यह योग नमस्कार का एक चक्र है। हम सभी साथ में योग नमस्कार के एक चक्र का अभ्यास करेंगे। कृपया खड़े हो जाएं। अपने पैरों को आराम दायक दूरी पर और एक दूसरे से समानांतर या पैरलल रखकर खड़े हो जाएं। आखें खुली, अपने सामने एक बिंदू पर ध्यान केंद्रित करें। जब आपका ध्यान स्थिर हो जाएं, तब अपने हातों को अपनी चाती के सामने नमस्कार की स्थिती में ले आएं। यह शुरुवाती स्थिती है, पहला चरण। सांस अंदर लेते हुए अपने हातों को अपने सिर के ऊपर ले जाएं। आवास के साथ सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हातों को नीचे सिर के पीछे की ओर लाएं। इसे दो बार और करें। दूसरा चरण। सांस पूरी तरह से अंदर लेते हुए अपने हातों को अपने सिर के ऊपर ले जाएं। सांस पूरी तरह से बाहर छोड़ते हुए अपने हातों को नीचे की ओर लाएं। सांस अंदर लेते हुए हात ऊपर। सास बाहर छोड़ते हुए हाथ छाती तक नीचे, तीजरा चरण सास अंदर हाथ उपर, सास बाहर हाथ नीचे, सिर के पीछे, सास अंदर हाथ उपर, सास बाहर हाथ छाती तक नीचे, अब सीधे नीचे बैठ जाईए अगर आपको कुशन की जरूरत हो तो आप उसे सहरे के रूप में प्रयोग कर सकते हैं आपका ध्यान आपके बिल्कुल सामने एक बिंदु पर केंद्रित होना चाहिए चौथा चरण सास अंदर हाथ उपर सास बाहर हाथ नीचे सास बाहर हाथ नीचे इसके बाद सास अंदर लेते हुए अपने हाथों को सीधे बाहर की ओर धके लें सास बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को अपनी च्छाती की ओर ले आएं हम यह दो बार और करेंगे पांचवा चरण सास अंदर हाथ उपर सास बाहर, हाथ नीचे, अपना सिर सीधा रखें, सास अंदर, उपर, सास बाहर, नीचे, सास अंदर, सीधा अपने सामने की ओर, सास बाहर, वापस अपनी चाती की ओर, छटवा चरण, सास अंदर, हाथ उपर, सास बाहर, हाथ नीचे, सास अंदर, हाथ उपर, सास बाहर, हाथ नीचे छाती तक, सास अंदर, हाथ सीधे बाहर, सास बाहर वापस छाती की ओर, सात्वा चरंड आते हुए एक दूसरे को छू रहे हूँ आपकी कोहनिया थोड़ी सी मुड़ी हुई होनी चाहिए बालासन में तब तक रुकें जब तक की आपकी सांसे स्थिर ना हो जाएं फिर धीरे से खड़े हो जाएं और शुरुवाती स्थिती में वापस आ जाएं पूरा होने के बाद आप आराम से बैठ सकते हैं हम कुछ परिवर्तनों वसुधारों को देखेंगे अगर आपको बैठने में परिशानी हो रही हो तो आप अपनी एडियों के नीचे आधा या एक इंच मोटा सहारा रख सकते हैं और फिर बैठ सकते हैं यह ध्यान रखें कि आपके पैर अब भी एक दूसरे से समानांतर या पैरलल हैं अपनी हतेलियों को सिर के पीछे ले जाते समय इस बात का ध्यान रखें कि हतेलियां पीछे की ओर न मुड़ें उंगलियां सीधे उपर की ओर होनी चाहिए सिर नीचे की ओर जुख सकता है, सिर सीधा होना चाहिए हाथों को बहुत जल्दी और बिना ध्यान दिये उपर नीचे न ले जाए उपर और नीचे जाते समय बाहों में थोड़ा सा खिंचाव होना चाहिए अब इन सुधारों को ध्यान में रखते हुए, हम सभी साथ में योग नमस्कार के एक चक्र का अभ्यास करेंगे कृपया खड़े हो जाएं अपने पैरों को आराम दायक दूरी पर और एक दूसरे से समानांतर या पैरलल रखकर खड़े हो जाएं आप मेंसे जिन लोगों को नीचे बैठते समय सहरे के लिए कुशन की आवश रकता है आप इसे अपने पैरों के ठीक पीछे रख सकते हैं और जब आप चोथे चरण पर पहुँचते हैं तो आप एक कदम पीछे जाकर कुशन पर चड़ सकते हैं और नीचे बैठते समय इसका सहरे के रूप में उपयोग कर सकते हैं आखें खुली अपने सामने एक बिंदू पर ध्यान केंदरित करें जब आपका ध्यान स्थिर हो जाए तब अपने हातों को अपनी चाती के सामने नमसकार की स्थिती में ले आएं यह शुरुआती स्थिती है पहला चरण सांस अंदर लेते हुए अपने हातों को अपने सिर के ऊपर ले जाएं आवास के साथ सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हातों को नीचे सिर के पीछे की ओर लाएं इसे दो बार और करें दूसरा चरण सास पूरी तरह से अंदर लेते हुए अपने हाथों को अपने सिर के उपर ले जाएं सास पूरी तरह से बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को नीचे की ओर लाएं सास अंदर लेते हुए हाथ उपर सास बाहर छोड़ते हुए हाथ छाती तक नीचे तीशरा चरण, सास अंदर, हाथ उपर सास बाहर, हाथ नीचे, सिर के पीछे सास अंदर, हाथ उपर सास बाहर, हाथ छाती तक नीचे अब सीधे नीचे बैठ जाईए अगर आपको कुशन की जरूरत हो, तो आप उसे सहरे के रूप में प्रयोग कर सकते हैं आपका ध्यान आपके बिल्कुल सामने एक बिंदु पर केंद्रित होना चाहिए चौथा चरण, सास अंदर, हाथ उपर सास बाहर, हाथ नीचे सास अंदर, हाथ उपर सास बाहर, हाथ नीचे इसके बाद सास अंदर लेते हुए, अपने हाथों को सीधे बाहर की ओर धके लें सास बाहर छोड़ते हुए, अपने हाथों को अपनी च्छाती की ओर ले आए हम यह दो बार और करेंगे पांचवा चरण, सास अंदर, हाथ उपर सास बाहर हाथ नीचे अपना सिर सीधा रखें सास अंदर उपर सास बाहर नीचे सास अंदर सीधा अपने सामने की ओर सास बाहर वापस अपनी चाती की ओर छटवा चरण सास अंदर हाथ उपर सास बाहर हाथ नीचे सास अंदर हाथ उपर सास बाहर हाथ नीचे छाती तक सास अंदर हाथ सीधे बाहर सास बाहर वापस छाती की ओर सात्वा चरण आपकी कोहनिया थोड़ी सी मुड़ी हुई होनी चाहिए बालासन में तब तक रुकें जब तक की आपकी सांसे स्थिर ना हो जाएं फिर धीरे से खड़े हो जाएं और शुरुवाती स्थिती में वापस आ जाएं पूरा होने के बाद आप आराम से बैठ सकते हैं जब आप नियमित रूप से योग नमसकार का खुद ही अभ्यास करते हैं तो बहतर नतीजों के लिए केवल एक बार करने के बजाए आप योग नमसकार के तीन चक्र कर सकते हैं